एक बार गणीश्ची ने पृत्वी के मनुष्यों की परिक्षा लेनी चाहिए वे अपना रूप बदल कर पृत्वी पर ग्रमन करने लगे उन्होंने एक बालक का रूप बना लिया और एक हात में एक चम्मच में दूद ले लिया और दूसरे हाथ में एक चुक्ती चावल ले लिये और गली गली घूमने लगे और साथ में ही अवास लगाते रहे कोई मेरी खीर बना दे कोई मेरी खीर बना दे उनकी बात पर किसी ने ध्यान ही नहीं दिया बलकि लोग उन पर हस रहे थे वे लगातार एक गाउं के बाद द इसी तरह जक्कर लगाते रहे और पुकारते रहे पर कोई खीर बनाने के लिए तैयार नहीं हुआ सुबह से शाम हो गई और गणेश जी लगातार घूमते रहे तभी वहां पर उन्होंने एक बुढिया को देखा जो कि शाम के वक्त अपनी जौंपडी के बाहर बैठी हुई वहां से भी गणेश जी यही पुकारते हुए निकले कि कोई मेरी खीर बना दे बुढिया पहुत कोमल हिर्दे वाली इस्तरी थी उसने कहा ला बेटा मैं तेरे लिए खीर बना देती हुँ गणेश जी ने उसे कहा माई अपने घर से दूद और चावल लेने के लिए बरतन ले आओ बुढिया एक कटोरी लेकर जौपडी के बहार आई तो गणेश जी ने कहा अपनी घर का सबसे बड़ा वाला बरतन लेकर आओ बुढिया को थोरी जुझला हट हुई पर उसने कहा चलो कोई बात नहीं बच्चे का मन रख लेती हुँ और अंदर जाकर वे अपनी घर से एक बड़ा सा पतीला ले आई गणेश जी ने चम्मच से दूद पतीले में उढ़ेलना शुरू किया तो बुढिया के आश्चर की सीमा नहीं रही उसने देखा दूद से पूरा पतीला भर गया है एक के बाद एक बरतन जोपड़ी से बाहर लाती रही और उसमें अनेश ने बुढिया से कहा मैं स्नान करके आता हूँ तब तक तुम मेरी खीर बना दो और मैं वापस आकर खाऊंगा बुढिया ने पूछा मैं इतनी सारी खीर का क्या करूंगी इस पर गणपती बोले सारे गाम को दावत दे दो बुढिया ने बड़े प्यार से मन लगा क खीर बनाई खीर की भीनी भीनी मीठी मीठी कुश्पो चारो दिशाओं में फैलने लगी खीर बनाने के बाद बुढिया हर घर में जाकर खीर खाने के लिए दावत का नियोता देने लगी लोग उस पर हस रहे थे कि बुढिया के घर में खाने के लिए दाना नहीं है और सा तुहल हुआ, खीर की खुश्पू से लोग खिचे चले आए, लोग अब तो सारा गाउं बुडिया के घर में इखटा हो गया, जब बुडिया की बहु ने दावत की बात सुनी तो वह सबसे पहले वहाँ पहुँच गई, उसने खीर से भरे हुए पतीलों को जब देखा तो उसके मुँ में पानी भराया, उसे बड़ी जोर की भूग भी लगी थी, उसने एक कटोरी खीर निकाली और दर्वाजे के पीछे बैटकर खाने की तयारी करने लगी, इसी बीच एक छीटा नीचे जमीन पर गिर गया, और गणपती जी को भोग लग गया, और वो प्रसन्न हो गये, अब पूरे गाउं को खाने की दावत देकर बुडिया वापस अपने घर आई तो देखा कि बालक वापस आ गया है, बुडिया ने कहा बेटा, खीर तयार है, आओ भोग लगा लो, गणपती जी बोले माई, मेरा भोग तो लग गया है, मेरा पेट पूरी तरह से भ गया है, मैं तरप्त हूँ, अब खीर को तूखा, अपने परिवार को खिला, अपने गाउंवालों को खिला, बुडिया ने कहा ये तो बहुत ज्यादा है, सब का पेट भर जाएगा, तब भी खीर बच जाएगी, इस बची हुई खीर का मैं क्या करूंगी, इस पर गणिश जी बोले, उस बची हुई खीर को रात में अपने घर के चारो कोनों में रख देना, बुडिया ने ऐसा ही किया, जब सारा गाउं जी भर कर खा चुका, तब भी ठेर सारी खीर बच गई, उसने उसके पात्रों को अपने घर के चारो कोनों में रख दिया, सुबह उठकर उस उसकी सारी दरिर्दर्ता दूर हो गई थी अवे अराम से रहने लगी उसने गणपती जी का एक भव्य मंदिर बनवाया और साथ में एक बड़ा सा तलापी बनवाया इससे उसकी प्रसिद्धी चारों तरफ फैलने लगी उस जगे वार्शिक मेले लगने लगे लोग गणेश गणेश जी की कृपा प्राप्त करने के लिए उस स्थान पर आते पूजा करते और मानेताएं मानने लगे गणेश जी सब की मनो कामनाओं को पूर्ण करने लगे इसलिए हे गजानन हम आप से विंती करते हैं कि जैसी तुमने बुढ़िया पर कृपा की वैसे ही कहते की सु सारे देवताओं को बुलाया और देवता लोग कहने लगे हम तो चल पढ़ेंगे लेकिन गणेश जी को साथ नहीं ले जाएंगे क्योंकि इसे तो एक मनमूंग सवामन चावल और खूप सारा घी नाश्ता एक बार में ही खाने के लिए चाहिए इसके तो सूंड भी है लंबे की रखवाली करने के लिए छोड़ चलते हैं सब भगवान की बरात में चले गए इतने में नारत जी आये उनसे गणेश जी का ये हाल नहीं देखा गया और गणेश जी से बोले तुम्हारा तो बड़ा अपमान हुआ है क्योंकि तुम्हें घर की रखवाली के लिए गणेश जी ने नारत जी के कहने के अनुसार ऐसा ही किया इससे भगवान के रद का पहिया धर्ती में फज गया सबने निकालने की बहुत कोशिश की लेकिन पहिया नहीं निकला उन्हें से कोई एक जाकर बड़ई को बुला लाया बड़ई ने हात लगाते ही कहा जै विंद जी को क्यों याद किया तब वे बुला विंद्यायक जी गणिश जी गणपती को याद किये बिना क्या कोई कार्य होता है क्या तुमने बरात की चड़क्त से पहले गजानन को नहीं मनाया या उनका पूजन नहीं किया इसी लिए आपके उपर यह मुसीबत आई है और आपक के हुए उन्हें विवा में आमंत्रित किया और श्रीहरी का विवा लक्ष्मी जी के साथ संपन्न हुआ और सभी शैकुल्षल अपने घर लोटाए है गणपती जिस प्रकार आपने नरायन भगवान तक के कारें को सुद्ध किये उसी प्रकार अपना सुमिरन पूजन और अ भगवान कडेश जिने हम सभी कोई भी शुपकारे करने से पहले पूजते हैं पूजा पाथ हो घर में कोई शुपकार रहे हो या कोई अन्य आनंद महोत्सव सबसे पहले गणपती का ही पूजन किया जाता है तो चलिए आज सुनते हैं गणेश भगवान के विवा का वरता एक पार भगवान कडेश गहले वनों में बैटकर ध्यान कर रहे थे वहां से देवी तुलसी निकले गणेश जी की विजित्र छवी ने तुलसी जी को बहुत प्रभावित दिया तुलसी जी ने भगवान कडेश से विवा करना चाहा ध्यान से उठने पर भगवान कडेश स देवी तुलसी ने कहा कि प्रभू मैं आपसे विवा करना चाहती हूं कृपया मेरा साथ स्विकार कीजे भगवान गणीश ने देवी तुलसी जी से विवा करने से मना कर दिया इस बात से तुलसी जी क्रोधित हो गए उन्होंने गणेश जी को शाप दिया कि आज तुम तुलसी जी के श्राब को कुछ समय बीता तब तक भगवान गणेश जी की भी विवा करने की इच्छा जागरत हो गई लेकिन उस समय कोई भी देवी देवता अपनी पुत्री का विवा करनेश से नहीं करना चाहता था देवताओं का कहना था कि सभी देवी देवता इतने अधिक रूपवान है और गणपती देवताओं से अलग दिखते हैं इसलिए उनसे कोई भी विवा करना नहीं चाहता था विवा ना होने से गणपती क्रोधित रहने लगे और जब भी किसी देवी देवता का विवा होना तैह होता तो वो उसमें पिखन डाल देते और इस काम में उनका वाहन मूश उनकी बहुत मदद करता था वह विवास तल पर पहुँचकर वहाँ पर फल, मिठाईयों और मंडब को अपने नुकीले दातों से कुतर कुतर कर सब कुछ तहस नहस कर देता था गडेश जी के इस कृत्ते से सभी देवी देवता बहुत परिशान हो गए वे सभी मिलकर शिवजी के पास पहुँचे शिव्जी बोले इस समस्या के समाधान के लिए तो हमें भ्रम्माजी के पास ही चलना पड़ेगा जब वे सभी एकत्रित होकर भ्रम्माजी के पास पहुँचे तो भ्रम्माजी ने दो मानस पुत्रियों को उत्पन्न किया उनका नाम रिध्थी और सिथी रखा गया इन दोनों पुत्रियों को ये आदेश दिया गया कि जब भी भगवान कडेश किसी देवी देवता के विवा में विग्ण डालने लगे तो उस समय उनका ध्यान किसी और विशय पर केंडरित कर देना ताकि गणेश जी की वज़े से विवा में विग्ण ना सके छे महा तक रिध्थी और सिथी इसी तरीके से गणेश जी का ध्यान दूसरे विशयों पर लगाती रही तब भगवान गणेश को ध्यान आया कि रिध्धी सिथी की बातों में लगे रहने के कारण सभी देवी देवताओं का विवा संपन्ध हो गया है और वे एविवाहित ही रह गए हैं तो उन्हें बड़ा क्रोध हाया इसका पता लगने के बात प्रह्मा जी रिध्धी सिथी के साथ कणेश जी के समक्ष प्रकट हुए और भगवान गणिश से रिध्धी सिथी के साथ विवा करने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया भगवान गणपती ने यह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया इसी के साथ ही देवी तुलसी का श्राप भी सच हो गया भविश्य में उनके दो पुत्र शुब और लाप भी हुए और साथ ही एक पुत्री देवी संतोशी का भी प्राकटे हुआ एक बार सभी देवी देवता संकट में गिर गए थे और उनके निवारन के लिए वो भगवान शिव के पास पहुँचे उस समय भगवान शिव, माता पारवती अपने दोनों पुत्रों कार्तिके और गणेश जी के साथ बैठे हुए थे देवताओं की समस्या सुनकर भगवान शिव ने अपने दोनों पुत्रों की ओर देखा और उनसे पूछा कि कौन इस समस्या का समाधान कर सकता है ये सुनने के बाद गड़ेश जी और कार्तिके जी ने एक स्वर में खुब को इस योग्ये बताया ये सुनने के बाद भगवान शिव काफी प्रसन्न हुए लेकिन अस्वंजस में पड़ गए कि दोनों में से किसको ये कार्रे सौपा जाए उन्होंने कहा कि जो भी पृत्वी का चक्कर लगाकर सबसे पहले आ जाएगा वेह देवताओं के संकट के समाधान के लिए जाएगा पगवान कार्ति के एका बाहन मोर है वे उस पर सवार होकर प्रत्वी की परिक्रमा करने के लिए निकल पड़े गड़ेश ची की सवारी मूशक है उनके लिए मोर की दुल्ला में पहले परिक्रमा करकर लोटाना संभव नहीं था गडेश जी बहुती चतुर हैं वे जानते थे कि चूहे पर सवार होकर वे पहले प्रित्वी की परिक्रमा नहीं कर पाएंगे उन्होंने एक उपाय सोचा वे अपने स्थान से उठे और दोनों हाथ जोड़कर भगवान शेफ और माता पारवती की साथ परिक्रमा करके वापस अपने आसन पर विराजबान हो गए और उधर जब भगवान कार्ती के प्रित्वी की परिक्रमा करके आए तो उन्होंने स्वैम को विजेता घूशित किया क्योंकि गड़ेश जी तो वहीं के वहीं बैठे हुए थे तब महादेव जी ने गणेश से पूछा कि भी पृत्वी की परिक्रमा करने के लिए क्यों नहीं गए और उनकी परिक्रमा क्यों की इस पर गणेश जी ने कहा माता पिता के चर्णों में ही पूरा संसार है इस वज़े से उन्होंने अपनी माता पिता की परिक्रमा कर दी और गणेश जी के इस उत्तर से भगवान शेव और माता पारवती बहुत प्रसंद हुए और उन्होंने गणेश जी को देवताओं के संकट दूर करने को भेजा साथ ही भगवान शिव ने गणेश जी को आशिरवाद पिदिया कि जो भी चतुर्थी के दिन गणेश पूजन करेगा और चंद्रमा को जलर पित करेगा उसके सबी दुखतूर हो जाएंगे उसके संकटों का समाधान होगा पापों का नाश होगा और उसके जीवन में सुख समरिद्धी आएगी इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुचा कर तर्मलाब प्राप्त कर सकें